हेलो फ्रेंड्स, मैं Sushma Kuhad, welcome to my channel. Friends, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही सुंदर डिज़ाइन लेकर आई हूँ। आज मैं आपको डिज़ाइन बनाना सिखाऊँगी कि ये डिज़ाइन कैसे बनाया गया है। ये डिज़ाइन देखने में जितना सुंदर है उतना ही बनाने में बहुत आसान है। इस डिज़ाइन को आप ladies cardigan, ladies half jacket, girls top, frock, kurti, high neck किसी भी प्रोजेक्ट पर अप्लाई कर सकती हैं। गर्ल्स और Ladies के सभी प्रोजेक्ट पर ये डिज़ाइन बहुत ही सुंदर लगता है। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए आपको 16 के मल्टीपल फंदे लेकर पाँच फंदे एक्स्ट्रा लेने होंगे तो ये डिज़ाइन आपके प्रोजेक्ट पर इस तरह से एडजस्ट हो जाएगा। 16 के मल्टीपल देखिए, आप इसमें 16 फंदे गिन लीजिए, फिर से 16, फिर से 16, इस तरह से करते हुए लास्ट में आपके पाँच फंदे होने चाहिए। ये डिजाइन सीधी साइड से शुरू होता है और 10 सिलाइयों में कंप्लीट हो जाता है। तो चलिए देखते हैं कि ये डिजाइन कैसे बनाया गया है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस डिजाइन को बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिए हैं सैंतीस फंदे, सोलह दूनी बत्तीस और उसमें पाँच फंदे एक्स्ट्रा। फंदे इसमें मैंने नॉर्मल ही डाले हुए हैं, तो इस डिजाइन के लिए आप इस तरह से नॉर्मल और हल्के से लूज हाथ से फंदे डाल लीजिए। फंदे डालने के बाद एक सिलाई सीधी साइड से और एक सिलाई उल्टी साइड से आप इसमें पहले उल्टी उल्टी बना लीजिए, जिससे इसमें इसकी ये जो किनारी है ये मजबूत बन जाएगी। अब हम यहाँ से डिजाइन की पहली सिलाई बनाएँगे, तो ध्यान दीजिएगा कि डिजाइन की पहली सिलाई कैसे बनेगी। पहला फंदा इसका एस्टिच है, इसे उतारिए या उल्टा बनाइए, ये आपकी अपनी मर्जी है। उसके बाद देखिए धागे को पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा, फिर धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे, एक फंदा सीधा। अब धागे को अपनी तरफ करेंगे और सात फंदे सीधे बनाएँगे। देखिए जब हम धागा अपनी तरफ करके फंदा बुनते हैं तो जाली से फंदा बढ़ जाता है। तो देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये सात। अब देखिए एक, दो और ये तीन, इन तीन फंदों को इस तरह से हल्का सा लूज करेंगे और बैक साइड से सिलाई डालेंगे और तीन फंदे का इस तरह से एक फंदा बना देंगे। फिर देखिए हम तीन फंदे सीधे बुनेंगे, एक, दो और ये तीन। धागे को अपनी तरफ लेकर आएँगे और फिर एक फंदा ये सीधा, धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे और एक फंदा सीधा।
तो ये देखिए, एक जाली से फंदा हमने यहाँ पर बढ़ाया है और एक फंदा यहाँ पर बढ़ाया। यहाँ पर हमने तीन का एक किया था तो दो फंदे कम हुए थे, जो हमने दो फंदे जाली से बढ़ा दिए हैं। तो ये स्टार्टिंग के चार फंदे छोड़कर यहाँ से यहाँ तक हमने जो डिजाइन बनाया है, इसी को बार बार रिपीट करते जाना है। तो फिर से देख लीजिए, इस तरह से धागे को अपनी तरफ कीजिए और सात फंदे आप सीधे बनाइए। देखिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ और ये सात। अब एक, दो और ये तीन, इन तीन फंदों को हल्का सा लूज करेंगे, बैक साइड से सिलाई डालेंगे और तीन फंदे का एक फंदा ऐसे बना देंगे। फिर से तीन फंदे हम सीधे बनाएँगे, एक, दो और ये तीन। धागा अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा सीधा बनाएँगे तो यहाँ जाली से फंदा बढ़ गया। धागा अपनी तरफ, एक उल्टा और धागा पीछे, एक फंदा सीधा। तो ये देखिए, यहाँ से यहाँ तक हमने ये सोलह फंदे का डिजाइन बनाया। फिर से इसी डिजाइन को बार बार रिपीट करते जाना है और लास्ट में आपका एक फंदा बचेगा, इसे आप ऐसे उल्टा ही बुन दीजिए। तो डिजाइन की पहली सिलाई कंप्लीट हो गई है। इस डिजाइन में उल्टी साइड की सारी सिलाइयाँ उल्टी ही बनती हैं। जितना ये डिजाइन देखने में सुंदर है, उतना ही बनाने में बहुत आसान है। न्यू बिगनर्स भी इसे आसानी से बना सकती हैं। तो उल्टी साइड से दूसरी सिलाई को उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कीजिए। तो ये देखिए, दो सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। तीसरी सिलाई है और सीधी साइड है। तीसरी सिलाई को अब आप ध्यान से देखिएगा। पहला फंदा इसका स्टिच है, इसे उतारिए या उल्टा बनाइए। धागे को पीछे करेंगे, एक फंदा ये सीधा, धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा, फिर से धागा पीछे और एक फंदा ये सीधा। तो ये इस तरह से चार फंदे छोड़ के अब यहाँ से हमारा ये डिजाइन शुरू हो जाएगा। तो ये देखिए, इस धागे को हम अपनी तरफ लेकर आएंगे और यहाँ पर हम छह फंदे सीधे बनाएंगे। देखिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। अब देखिए, इस वाले फंदे पर हमने तीन का एक किया था, तो दो फंदे इधर से ये वाले और एक ये, इन तीनों फंदे को हल्का सा लूज कर लीजिए और फिर बैक साइड से सिलाई डालिए और तीन का एक फंदा बनाइए। तो यहाँ पर देखिए, जब हमने तीन का एक किया तो दो फंदे कम हो गए, एक हमने जाली से यहाँ बढ़ा दिया, एक हम यहाँ पर बढ़ाएंगे। तो ये तीन का एक करने के बाद अब चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन और ये चार। फिर धागे को अपनी तरफ़ करेंगे, ये एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ़, एक उल्टा, धागा पीछे, एक फंदा ये सीधा। तो ये देखिए स्टार्टिंग के चार फंदे छोड़कर यहाँ से यहाँ तक हमने ये सोलह फंदे का डिजाइन बनाया है, इसी को हम बार बार रिपीट करेंगे। तो फिर से डिजाइन को रिपीट कर रहे हैं, ध्यान से देखिए। धागा अपनी तरफ करेंगे और छह फंदे सीधे बनाएँगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः, एक, दो और ये तीन। इन तीन फंदों में इस तरह से बैक साइड से सिलाई डालेंगे और तीन का एक फंदा ऐसे बना देंगे। फिर चार फंदे सीधे, एक, दो और ये तीन और ये जाली वाला चार। तो ये चार सीधे बुनने के बाद धागा अपनी तरफ कीजिए, एक फंदा सीधा बनाया तो यहाँ देखिए जाली आ गई, फिर धागा अपनी तरफ, एक उल्टा और एक सीधा। तो ये देखिएगा यहाँ से यहाँ तक हमने ये सोलह फंदे का डिजाइन बनाया। अब इसी को आप बार बार रिपीट कीजिए और लास्ट के फंदे को उल्टा बनाएंगे। तीन सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई, चौथी सिलाई है और उल्टी साइड है, इसको आप इस तरह से उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर दीजिए। तो ये देखिए चार सिलाइयाँ कंप्लीट हो गई और अब आ जाइए इसकी पांचवी सिलाई और सीधी साइड पर। पांचवी सिलाई को आप ध्यान से देखिए, पहले फंदे को उतारिए या उल्टा बनाइए, धागा पीछे करेंगे, एक सीधा, धागा अपनी तरफ, एक उल्टा, फिर धागा पीछे और एक फंदा सीधा। तो ये चार फंदे इस तरह से बुनने के बाद अब हम यहाँ से डिजाइन को शुरू करेंगे। तो धागा अपनी तरफ कीजिए और अब पांच फंदे सीधे बनाइए। देखिए एक, दो, तीन, चार और ये पांच। अब देखिए इस फंदे पर तीन का एक किया था और दो इसके आगे वाले, इन तीनों फंदे में बैक साइड से सिलाई डालेंगे और तीन का एक फंदा यहाँ पर बना देंगे। फिर देखिए एक, दो, तीन, चार और ये जाली वाला पांच फंदे सीधे। धागे को अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा सीधा बनाया तो यहाँ जाली से फंदा बढ़ गया, जो बीच में तीन का एक करने से कम होते हैं वो जाली से बढ़ रहे हैं। धागा अपनी तरफ, एक उल्टा, फिर धागा पीछे और एक सीधा। स्टार्टिंग के चार फंदे छोड़कर यहाँ से यहाँ तक सोलह फंदे का डिजाइन बनाया, इसी को फिर से रिपीट करेंगे। धागा अपनी तरफ और पांच फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। अब देखिए ये तीन का एक किया था, दो इधर के, इन तीनों फंदे में बैक साइड से सिलाई डाल लेंगे और तीन का एक फंदा ऐसे बना देंगे। फिर एक, दो, तीन, चार और ये पाँच फंदे सीधे। धागा अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा सीधा, फिर धागा अपनी तरफ, एक उल्टा, धागा पीछे, एक फंदा सीधा। तो देखिए एक जाली हमारी यहाँ पर आई और एक जाली हमारी यहाँ पर आई, तो फंदे यहाँ जो बीच में कम हुए वो बराबर हो गए। लास्ट के फंदे को उल्टा बुन देंगे। पांच सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। छठी सिलाई उल्टी साइड से इसे उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर दीजिए। तो ये देखिए छह सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। अब आ जाइए इसकी सातवीं सिलाई और सीधी साइड पर। पहले फंदे को उतारिए या उल्टा बनाइए, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, एक उल्टा, धागा पीछे और एक फंदा ये सीधा। अब धागे को अपनी तरफ करेंगे और यहाँ से हमारा डिजाइन शुरू हो जाएगा। तो चार फंदे सीधे, देखिए धागा अपनी तरफ है, एक, दो, तीन और ये चार। अब देखिए इस फंदे पर तीन का एक किया, दो इसके आगे वाले, इन तीनों फंदे में बैक साइड से सिलाई डालेंगे और तीन का एक फंदा ऐसे बना देंगे। धागा पीछे ही रहे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छह फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ और एक फंदे को इस तरह से हम सीधा बनाएंगे तो यहाँ जाली आ गई। अब धागा अपनी तरफ, एक उल्टा, धागा पीछे और एक फंदा सीधा। ये स्टार्टिंग के चार फंदे छोड़कर ये जो डिजाइन बनाया इसी को बार-बार रिपीट कीजिए। तो धागा अपनी तरफ और चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन और ये चार। अब देखिए दो फंदे ये और इस पर तीन का एक किया, तो तीनों फंदे में बैक साइड से सिलाई डालेंगे और तीन का एक कर देंगे। धागा पीछे ही रहे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छह फंदे सीधे। फिर धागा अपनी तरफ, एक फंदा सीधा बनाया तो यहाँ जाली आ गई, फिर धागा अपनी तरफ, एक उल्टा, धागा पीछे और एक फंदा सीधा। इसी डिजाइन को बार-बार रिपीट कीजिए और लास्ट के फंदे को उल्टा बुन देंगे। सात सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई, आठवीं सिलाई है और उल्टी साइड है। इसे धागा अपनी तरफ कीजिए और उल्टा बुनकर कंप्लीट कर दीजिए। तो ये देखिए आठ सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई, नौवीं सिलाई है और सीधी साइड है। नौवीं सिलाई को आप देखिए, पहले फंदे को उतारिए या उल्टा बनाइए, धागे को पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, एक फंदा ये उल्टा, फिर धागा पीछे और एक फंदा सीधा। ये स्टार्टिंग के चार फंदे छोड़कर यहाँ से डिजाइन शुरू हो जाएगा। तो धागा अपनी तरफ ले आइए और तीन फंदे सीधे बनाइए, एक, दो और ये तीन। अब देखिए इस फंदे पर हमने तीन का एक किया और ये वाले दो फंदे, इन तीनों फंदे में बैक साइड से सिलाई डालेंगे। टाइट हो तो हल्का सा लूज कीजिए और बैक साइड से तीन का एक फंदा बना दीजिए। अब धागा पीछे ही रहे, देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये सात फंदे सीधे बनाने के बाद धागा अपनी तरफ ले आइए, एक सीधा धागा अपनी तरफ, एक उल्टा धागा पीछे और एक फंदा सीधा। ये स्टार्टिंग के चार फंदे छोड़कर यहाँ से यहाँ तक हमने जो डिजाइन बनाया इसी को बार बार रिपीट कीजिए। देखिए धागा अपनी तरफ करेंगे, तीन फंदे सीधे, एक, दो, तीन और अब ये वाले दो और इस फंदे पर जो हमने तीन का एक किया था, इन तीनों में बैक साइड से सिलाई डाल लेंगे और तीन फंदे का एक फंदा ऐसे हम बना देंगे। फंदे टाइट हों तो हल्के से लूज कर लीजिए। फिर धागा पीछे ही रहे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये सात फंदे सीधे बनाएंगे। अब धागे को अपनी तरफ करेंगे, एक सीधा धागा अपनी तरफ, एक उल्टा, फिर धागा पीछे और एक फंदा सीधा और लास्ट का फंदा एस्टिच है, इसे उल्टा बुन लेंगे। तो ये नौ सिलाइयाँ यहाँ पर डिजाइन की कंप्लीट हो गई। दसवीं सिलाई उल्टी साइड से है, इसे आप उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर दीजिए। तो ये देखिए दस सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई हैं। दस सिलाइयों में ये डिजाइन ओवर हो जाता है। अब इन्हीं दस दस सिलाइयों को बार बार रिपीट करते जाना है। तो चलिए मैं आपको इसकी नेक्स्ट बार की स्टार्टिंग बता देती हूँ ताकि डिजाइन को आगे रिपीट करने में आपको कोई प्रॉब्लम ना आए। सिलाई बिल्कुल सेम बनेगी जैसे हमने यहाँ से स्टार्ट की है, लेकिन फिर भी आप एक बार ध्यान से देख लीजिए कि नेक्स्ट बार की स्टार्टिंग कैसे होगी। पहले फंदे को उतारिए या उल्टा बनाइए, धागे को पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे, एक फंदा सीधा। ये स्टार्टिंग के चार फंदे छोड़कर यहाँ से हम डिजाइन को बनाना शुरू करेंगे। तो धागा अपनी तरफ और सात फंदे सीधे, देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और ये सात। सात फंदे सीधे बुनने के बाद एक, दो और ये तीन। इन तीन फंदे को हल्का सा लूज कीजिए और बैक साइड से सिलाई डालकर तीन का एक फंदा बना दीजिए। फिर तीन फंदे सीधे, एक, दो और ये तीन। धागा अपनी तरफ़ करेंगे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ़, एक उल्टा। फिर से धागे को पीछे की तरफ़ करेंगे और एक फंदा सीधा। स्टार्टिंग के चार फंदे छोड़कर यहाँ से यहाँ तक हमने सोलह फंदे का डिज़ाइन बनाया है। अब इसी को आप बार बार रिपीट कीजिए। तो देखिए धागा अपनी तरफ़, सात फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ और ये सात। एक, दो और ये तीन। इन तीनों फंदे को हल्का सा लूज कीजिए, बैक साइड से सिलाई डालिए और तीन का एक फंदा ऐसे बना दीजिए। फिर तीन फंदे सीधे, एक, दो और ये तीन। धागे को अपनी तरफ़ लेकर आइए, एक सीधा धागा अपनी तरफ़, एक उल्टा धागा पीछे, एक फंदा सीधा। यही सोलह सोलह फंदे का डिज़ाइन बार बार रिपीट करना होता है और लास्ट का फंदा एस है, इसे उल्टा बनाएँगे। उल्टी साइड की सारी सिलाइयाँ इस डिज़ाइन में उल्टी ही बनती हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, जब आप बार बार इन्हीं दस दस सिलाइयों को रिपीट करेंगी तो इस तरह से बहुत ही प्यारा सा आपका ये डिज़ाइन बनता चला जाएगा। अगर आपको ये डिज़ाइन पसंद आया हो, मेरा बताने का तरीका पसंद आया हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स ग्रुप में इसे शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाले सारे वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सकें और आप मेरे चैनल के सारे वीडियो सबसे पहले देख सकें। Thank you.